Welcome to new lesson. अब हमारे जो दो तीन लेसन होने वाले हैं अगले, वो होने वाले हैं अबाउट keyword research. जैसे मैंने आपको बताया था कि जो कीवर्ड्स होते हैं वो SEO का यू नो सबसे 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 जरूरी चीजों में से एक है कि आप किन चीजों पे कंटेंट लिख रहे हो, किस कीवर्ड पे कंटेंट लिख रहे हो, ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सो, कल के लेसन में मैं आपको कुछ टूल्स बताऊंगा, टूल्स के थ्रू हम keyword research करेंगे, अलग-अलग टूल्स हम देखेंगे और अलग-अलग टूल्स के थ्रू हम रिसर्च करेंगे। बट इससे पहले कि हम टूल्स देखें, टूल्स से keyword research करें, जो सबसे बेस्ट तरीका है keyword research करने का वो है ब्रेनस्टॉर्मिंग। ठीक है, आप सिंपल एक एक्सेल फाइल बनाओ और आप खुद कीवर्ड सोचो कि जो आपका यूजर है वो क्या-क्या keyword research कर सकता है, क्या-क्या कीवर्ड्स Google पे डाल सकता है ताकि आपका बिजनेस उसे मिले या आपका प्रोडक्ट या सर्विस उसको मिले, वो क्या-क्या कीवर्ड्स है जो डाल सकता है। तो एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं। तो सपोज करो मेरी जो नीश है वो है बॉडी बिल्डिंग, ठीक है, बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड मेरी कंपनी है। अब जो मेरा यूजर है वो क्या-क्या चीजें सर्च कर सकता है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको काम क्या करना है कि जो आपका बॉडी बिल्डिंग है इसमें मेन कैटेगरीज कौन सी हैं आपको ये देखना है। तो मेन कैटेगरीज क्या है बॉडी बिल्डिंग के अंदर, एक आपका हो गया सप्लीमेंट्स, एक आपका हो गया डाइट, एक आपका हो गया एक्सरसाइज। ये मेन तीन कैटेगरीज हो गई, है ना। इसके अलावा और हो सकती हैं अगर आप सोचोगे तो, तो ये, बट ये मेन तीन कैटेगरीज है। अब आप सोचो कि वो क्या सर्च मारेगा। अगर मैं डाइट में बात करूं तो क्या सर्च मार सकता है, डाइट फॉर वेट गेन, है ना, diet for weight loss, cheap diet, diet for vegetarian body builder. समझ रहे हो, इस टाइप से कीवर्ड खुद सोचो, कोई keyword research नहीं करेंगे हम अभी। तो आपको करना क्या है, आज एक एक्सेल फाइल बनाओ या एक सिंपल एक नोटबुक लो, उसमें अपने जो आपका मेन बिजनेस है, जैसे बॉडी बिल्डिंग है, मेरी कैटेगरी है बॉडी बिल्डिंग, तो आप अपने बिजनेस की कैटेगरी लिखो और उसकी जो ब्रांचेस है, उसकी जो सब निशेस है, उसकी जो कैटेगरीज है वो लिखो। जैसे मैंने लिखा सप्लीमेंट्स, डाइट, एक्सरसाइज, आप वो लिखो। और फिर जैसे मैं अभी सवाल सोच रहा हूं आप ऐसे सवाल सोचो। अब अगली चीज है देखो, जैसे एक्सरसाइज है ना, तो exercise at home for, uh, weight gain, ठीक है, exercise at home for abs, और एक चीज देख लो, कोई टूल वूल कुछ यूज नहीं कर रहा हूं मैं, और इतने अच्छे अच्छे कीवर्ड आ रहे हैं हमारे पास, जस्ट सोचना है। तो ऐसे ही आप एक्सरसाइज के बारे में और सोचोगे। अभी कुछ नहीं करना, कोई टूल यूज नहीं करना, ठीक है जी। जो कह रहा हूं आपको वो करना है। आपको एक कॉपी लेनी है और उसमें ये अलग-अलग कीवर्ड्स के आपको आइडियाज लिखने हैं। आप लिख सकते हो एक्सरसाइज फॉर विमेन, राइट। ऐसे ही और सोचो, अभी तो तीन चार ही सोच पाया मैं, आप और सोचो और सोचो कि क्या सर्च कर सकता है। इसको करने में कम से कम दो तीन घंटे, एक दिन, दो दिन, तीन दिन टाइम लगाओ। सोचो कि क्या कीवर्ड हो सकता है जो सर्च मारेगा, क्या कीवर्ड हो सकता है जो सर्च मारेगा। अगली है supplement, best supplement, weight gain supplement, fat burner supplement, protein powder, ठीक है। इससे रिलेटेड और चीजें सोचो, थोड़ा टाइम वेस्ट इन्वेस्ट करो और पूरे एक आप नोटबुक बनाओ या एक्सेल फाइल बनाओ जिसमें आप अपने सारे आइडियाज लिखो। प्लस ये तो हो गया आपने खुद सोचा, दूसरा काम क्या करो, जैसे मैं बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड है, आपका कोई दोस्त हो जो बॉडी बिल्डिंग में हो, उससे बात करो कि भाई देख तू Google पे तेरे को कोई चीज ढूंढनी हो तो तू कैसे ढूंढेगा उसको, क्या तू सर्च करेगा, उससे बात करो और दो तीन लोगों से बात करो कि भाई अगर तुझे ऐसा ढूंढना हो तो तू क्या ढूंढेगा। सिंपल, वो ढूंढो, एक फाइल में लिखो, राइट। इससे पहले कि हम ये जाने कि टूल्स क्या सजेस्ट कर रहे हैं, पहले आप ये जानना जरूरी है कि जो आपके दोस्त हैं, जो यू नो जो यूजर्स हैं, वो क्या सर्च कर रहे हैं, फिर हम टूल्स की तरफ जाएंगे। सीधे टूल्स पे जाओगे तो होगा क्या, बड़े सारे कीवर्ड्स होंगे जो आप मिस कर दोगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है, पहले खुद सोचना है, फिर दोस्तों से बात करनी है, फिर एक पूरा लिस्ट कंपाइल करना है कि, और टूल्स तो हम सीखेंगे ही सीखेंगे, ठीक है जी। So that's it from this lesson. Make sure कि आपका जो बिजनेस है उसके अराउंड कीवर्ड आप ऐसे आज सोचो, ठीक है जी। Thank you so much.